The correct increasing order of ionic radii is. Now guys, जो मैं ionic radii के लिए पी ब्लॉक जो मैंने पहली वीडियो बनाई है ना, जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, उसमें मैंने बहुत सारे क्वेश्चन कराए थे और ऐसे छोटे छोटे ये कंसेप्ट बहुत बार बता दिए थे। तो अगर आपने उसमें देखी होगी ना तो आपको आपको ये बचना नहीं चाहिए था क्वेश्चन। लेकिन अब मैं आपको फिर से कंसेप्ट बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो अगर आप इनका देखोगे, ठीक है, एक chlorine, calcium, potassium and sulphur, इनका जो एटॉमिक नंबर होता है, ठीक है, वो क्या होगा, क्लोरीन का हो गया आपका 17, कैल्शियम हो जाता है एटॉमिक नंबर 20, ठीक है, और आपका जो पोटेशियम है आ, उसका 19 और जो सल्फर है इज 16। सर समझ में आया? अब इसमें Cl है एक नेगेटिव, कैल्शियम है 2 पॉजिटिव, पोटेशियम है प्लस, S है 2 नेगेटिव, ठीक है। तो इसका मतलब अब टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए इसमें, 17 प्लस 1 18, 20 माइनस 2 18, भाई 2 पॉजिटिव दो निकाले थे, 19 माइनस 1 18 एंड 16 प्लस 2 18। इसका मतलब सब में टोटल जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है आर सेम। इसका मतलब these are isoelectronic species, ठीक है, आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है, यानी जो total number of electrons are same. Now मैंने जैसे उस वीडियो में भी आपको बताया था, आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज में एक छोटा सा कंसेप्ट रहता है। अगर देखिए नेगेटिव जो चार्ज है, जितना ज्यादा नेगेटिव चार्ज, ठीक है, जितना ज्यादा नेगेटिव चार्ज उतनी ही ज्यादा ionic radii, और ये आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज के केस में है ना, और जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज उतनी कम ionic radii. समझ में आपको? मैं दूसरे शब्दों में आपको समझाने की कोशिश करूं तो अगर आप इस एग्जाम्पल को देखोगे, N3 negative, O2 negative and F negative, इन सब में इनका जो एटॉमिक नंबर है 7, 8 एंड 9 है, लेकिन जो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है are 7 plus 3 10, 8 plus 2 10 and 9 plus 1 10। तो आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है, लेकिन इसमें ionic radii क्या हो जाएगा? मैंने कहा जितना ज्यादा नेगेटिव चार्ज उतना ज्यादा ionic radii. इसमें तीन नेगेटिव चार्ज हैं, इसमें दो और इसमें नेगेटिव चार्ज कम बढ़ता जा, कम होता जा रहा है, तो यानी ionic radii का ऑर्डर ये हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अगर आप कोई एक ये एग्जाम्पल ले लो कि सपोज आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है A plus, B plus, B two plus and C three plus, ठीक है, और मैं एज्यूम कर रहा हूं आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज हैं, तो इस केस में क्या होगा, जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज उतनी कम ionic radii, तो इस केस में क्या होगा, ये हो जाएगा ऑर्डर।
ठीक है? तो अगर मैं इनमें और इनको कंबाइन कर दूँ तो ऑर्डर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा A plus then B two plus then C T three plus समझ में तो इस तरह का आपको कंसेप्ट इसमें लगाना है। तो बस अब नेगेटिव चार्ज को एक पहले लगा दो, जितना ज़्यादा, और उस जो पॉजिटिव चार्ज उसको पहले लगा दो। तो मोड नेगेटिव क्या है? एस टू नेगेटिव तो ionic radii इसकी सबसे ज़्यादा। फिर क्या है? सी एल नेगेटिव हो गया। फिर क्या है? के पॉजिटिव हो गया, और फिर क्या है? टू पॉजिटिव हो गया। समझ में आया guys so option number four is your correct answer ठीक है? एस पहले, फिर then C L then के ठीक है? सो आई होप गाइस आपको कंसेप्ट समझ में आएगा।